हेलो दोस्तों, मैं संदीप आप सबका अपने YouTube channel Gyan RBL में स्वागत करता हूं। देखिए यहां पर हम क्या देखने वाले हैं, हिंदी साहित्य में जो भी पुरस्कार दिए जाते हैं उनके बारे में हम देखने वाले हैं। और देखिए हमने बहुत सारे पुरस्कार देख लिए, जैसे सलाहकार सम्मान हो गया, ठीक है, पारितोषिक पुरस्कार हो गया, और भी कई सारे पुरस्कार हमने देख लिए हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट थे, वो उसमें चाहे भारत भारती ही क्यों ना शामिल हो। देखिए भारत भारती हमने देखा था, ठीक है, और सलाहकार सम्मान भी देखा था हमने, ठीक है, और पारितोषिक पुरस्कार मंगला प्रसाद पारितोषिक पुरस्कार भी देखा था। तो आज देखिए हम आपके लिए एक नया पुरस्कार लेकर के आ चुके हैं जिसका नाम है सोवियत लैण्ड नेहरू पुरस्कार, और इससे क्वेश्चन आपके यूपीएसआई में भी पूछे गए हैं। तो हम सोवियत लैण्ड नेहरू पुरस्कार के बारे में देखेंगे किसको कब दिया गया है ये, ठीक है, उनके जो प्रमुख कवि हैं उनके बारे में हम देखने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बिना किसी ज़्यादा टाइम गवाए, ठीक है। तो शुरू करते हैं। पहला देखिए ये क्या है कि ये क्रम संख्या होगी और रचनाकार होंगे और किस रचना के लिए इन्हें दिया गया तो उसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए अब देखने वाले हम, देखिए पहला किसको दिया गया था, सुमित्रा नंदन पंत जी को। क्या सुमित्रा नंदन पंत जी को किस लिए दिया गया, उनकी एक रचना थी लोकायतन। क्या लोकायतन के लिए दोस्तों क्या दिया गया, इन्हें यह सम्मान दिया गया दोस्तों। तो ये देखिए आपको बहुत अच्छे से याद रखना कि जो भी नेहरू सोवियत लैंड पुरस्कार है दोस्तों किसको दिया गया, सुमित्रा नंदन पंत को लोकायतन के लिए। अगर हम सुमित्रा नंदन की बात करते ही हैं दोस्तों तो इन्हें हम एक चीज और याद करेंगे इनके बारे में कि उन्नीस सौ अड़सठ में क्या उन्नीस सौ अड़सठ में इन्हें हिंदी का प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। किसका, हिंदी का प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था दोस्तों। किसके लिए, इनकी रचना थी चिदम्बरा के लिए। क्या, चिदम्बरा के लिए दोस्तों इन्हें हिंदी का प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार भी दिया गया था। और वहीं अगर बात कर लें सुमित्रा नंदन पंत की तो इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया है। कब, उन्नीस सौ साठ का। कब, उन्नीस सौ साठ का साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया। किस रचना के लिए अगर बात करते हैं तो कला और बूढ़ा चांद, बहुत ही फेमस रचना। क्या, कला और बूढ़ा चांद के लिए दोस्तों इन्हें हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया है, ठीक है। तो ये चीज आपको बिल्कुल अच्छे से याद रखनी है क्योंकि देखिए सुमित्रा नंदन पंत क्या है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी हैं। चलिए अगला देखते हैं, शिव मंगल सिंह सुमन को दोस्तों मिट्टी की बारात के लिए दिया गया है, ठीक है। क्या, मिट्टी की बारात के लिए दिया गया। अगर हम शिवमंगल सुमन की अगर जन्म की बात करते हैं दोस्तों, इनका जन्म उन्नाव जिला में हुआ, यानी उत्तर प्रदेश के ही हैं, उन्नाव जिले से, ठीक है। अब इनकी बात करते दोस्तों तो इन्हें उन्नीस सौ चौहत्तर में, क्या दोस्तों उन्नीस सौ चौहत्तर में दोस्तों इन्हें क्या दिया गया है, साहित्य अकादमी पुरस्कार। याद रखेंगे उन्नीस सौ चौहत्तर में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया दोस्तों। किसको, बात करते हैं शिवमंगल सिंह सुमन जी की दोस्तों, ठीक है। तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको बता दें इनकी रचना कौन सी थी, तो इसी रचना के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया मिट्टी की बारात के लिए। कब दिया गया, उन्नीस सौ में। ठीक है, और इनकी बात करते हैं, अगर इनकी बात करते हैं, इन्हें भारत भारती सम्मान भी दिया गया है उन्नीस सौ तिरानवे में। क्या? उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में इन्हें भारत भारती सम्मान भी दिया गया है। आपको हम पहले पढ़ा चुके हैं भारत भारती। और उन्नीस सौ तिरानवे में ही शिखर सम्मान भी दिया गया इनको। क्या? शिखर सम्मान दिया गया। और उन्नीस सौ चौहत्तर में दोस्तों इन्हें पद्म श्री दिया गया। क्या? पद्म श्री सम्मान दिया गया। और उन्नीस सौ निन्यानवे में पद्म भूषण सम्मान भी दिया गया। तो इतने सारे सम्मान शिवमंगल सिंह सुमन को मिले हैं मिट्टी की बारात के लिए। ठीक है, इसी के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी उन्नीस सौ चौहत्तर में दिया गया था। ठीक है, तो ये चीज आप समझ गए होंगे। अगला देखते हैं केदारनाथ अग्रवाल। क्या? केदारनाथ अग्रवाल, अगर इनके जन्म स्थान की बात करते हैं ये भी अपने यूपी के ही हैं। कहाँ के हैं? बांदा जिले के। कहाँ के? बांदा जिले के। इनकी रचना कौन सी है? फूल नहीं रंग बोलते हैं। इसके लिए इन्हें ये पुरस्कार दिया गया सोवियत लैण्ड नेहरू पुरस्कार। दोस्तों अगर इनकी हम बात करते हैं दोस्तों तो उन्नीस सौ छियासी में इन्हें क्या मिला है? तो साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया। किसको? केदारनाथ सिंह को। याद रखेंगे उन्नीस सौ छियासी में किस रचना के लिए? तो अपूर्वा के लिए। कौन सी रचना थी? अपूर्वा के लिए दोस्तों इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया है। इसके अलावा इन्हें दोस्तों तुलसी पुरस्कार भी दिया गया है, मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार भी दिया गया है। किसको? केदारनाथ अग्रवाल जी को। तो ये चीजें आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। चलिए चौथे नंबर पे क्या है दोस्तों? रामविलास शर्मा। क्या दोस्तों? रामविलास शर्मा, इन्हें दिया गया है सोवियत लैण्ड नेहरू पुरस्कार किस रचना के लिए? तो भारत में अंग्रेजी राज्य और मार्क्सवाद के लिए दोस्तों किसको दिया गया है? रामविलास शर्मा जी को। और देखिए रामविलास शर्मा की अगर हम बात ही कर लेते दोस्तों तो आपको बता दें कि रामविलास शर्मा को उन्नीस सौ सत्तर में साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया है। कब? उन्नीस सौ सत्तर में। किस रचना के लिए? निराला की साहित्य साधना के लिए। और ये क्वेश्चन आपके पुलिस के एग्जाम में पूछा गया था जो इस बार हुए थे दोस्तों। ठीक है, तो याद रख लेंगे निराला की साहित्य साधना के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। उसके अलावा दोस्तों बात करते हैं रामविलास शर्मा की, तो इन्हें प्रथम क्या फर्स्ट जो है दोस्तों व्यास सम्मान दिया गया। क्या? फर्स्ट व्यास सम्मान दिया गया है उन्नीस सौ इक्यानवे से, आपको पता है कि शुरू हुआ था दोस्तों। ठीक है, किसके लिए? भारत के प्राचीन भाषा परिवार और हिंदी के लिए दोस्तों पहला और पहला व्यास सम्मान भी दिया गया। और व्यास सम्मान किसके द्वारा दिया जाता है? तो के के बिरला फाउंडेशन द्वारा। तो ये भी आप याद रख लेंगे। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं दोस्तों अमृतलाल नागर के बारे में। तो अमृतलाल नागर बहुत ज्यादा फेमस है दोस्तों। इनकी जो रचना थी अमृत और विष के लिए दोस्तों ये पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, अगर इनकी बात करते कहाँ के हैं तो दोस्तों इन ये भी अपने यूपी के ही हैं। इनका जन्म आगरा में हुआ था दोस्तों। और इनको अमृतलाल नागर को साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया है। कब? उन्नीस सौ सड़सठ में दोस्तों। क्या? उन्नीस सौ सड़सठ में किस रचना के लिए? तो इसी रचना के लिए, अमृत और विष के लिए ही दोस्तों इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। कब? उन्नीस सौ सड़सठ को दोस्तों। और इन्हें भारत भारती सम्मान भी उन्नीस सौ पचासी को दिया गया, वो हमने पहले पढ़ा दिया। तो उन्नीस सौ पचासी को भारत भारती सम्मान भी दिया गया किसको? अमृतलाल नागर जी को। ठीक है, अब देखते हैं अब्दुल बिस्मिल्लाह को दोस्तों। तो अब्दुल बिस्मिल्लाह दोस्तों इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो प्रयागराज में। कहाँ के हैं ये? प्रयागराज के। और इनकी एक बहुत ही प्रसिद्ध कृति हुई कौन सी? झीनी झीनी बीनी चदरिया। ठीक, कौन कौन सी? झीनी झीनी बीनी चदरिया, याद रखना दोस्तों, इसके लिए इन्हें सोवियत लैण्ड नेहरू पुरस्कार दिया गया। और अगला बात करते हैं अमरकांत की दोस्तों। किसकी? अमरकांत की। तो ये भी बहुत ही फेमस दोस्तों हैं, ठीक है, क्योंकि ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। तो इनके बारे में याद रखेंगे कि अमरकांत को भी दोस्तों ये पुरस्कार दिया गया है, सोवियत लैण्ड नेहरू पुरस्कार, ठीक है। तो इनके बारे में भी हम याद कर लेंगे, ठीक है। और बात करते हैं ये कहाँ के हैं दोस्तों, तो आपको पता होगा ये बलिया के हैं। बलिया कहाँ पड़ता है? अपने ही उत्तर प्रदेश में पड़ता है। और ये सबसे क्या है? पूर्वी जिला है। क्या है? सबसे पूर्वी जिला है दोस्तों। तो अमरकांत के बारे में याद रखेंगे, इन्हें क्या दिया गया है दोस्तों, तो बिल्कुल अच्छे से, ठीक है, कौन सा सम्मान? तो सोवियत लैण्ड नेहरू पुरस्कार दोस्तों दिया गया है इन्हीं हथियारों से के लिए। और दोस्तों बात कर ले अमरकांत की ना, तो इन्हें 2007 का साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया। कब? 2007 का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। किस रचना के लिए? तो इन्हीं हथियारों से, इसी रचना के लिए, ठीक है, साहित्य अकादमी पुरस्कार। और इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार भी मिल चुका है दोस्तों। क्या? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिल चुका है 2009 का दोस्तों, संयुक्त रूप से। क्या? संयुक्त रूप से श्री लाल गुप्त के साथ में, ठीक। तो याद रखें 2009 में साहित्य अकादमी सॉरी ज्ञानपीठ पुरस्कार और 2007 में दोस्तों साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना के लिए? इन्हीं हथियारों के लिए दोस्तों। इनका जन्म बलिया में हुआ था। तो देखिए आई होप आपको ये चीज अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो दोस्तों शेयर करना। और एक चीज और आपको बता दें कि आप हमारे दूसरे चैनल पर जाएंगे जिसका नाम है ज्ञान एजुकेशन आरबीएल। क्या केवल आपको बीच में एजुकेशन लगा देना है, शिक्षा लगा देना है, ठीक है। और दूसरे चैनल पर जा सकते हैं जिसका नाम है ज्ञान एजुकेशन आरबीएल, और उसके प्लेलिस्ट में जाएंगे दोस्तों, इस तरह से आपको मिल जाएगा। यहाँ हम क्या करते हैं दोस्तों, उत्तर प्रदेश के टोटल पचहत्तर जिला कवर करने वाले हैं, हर एक जिला के बारे में देखने वाले हैं। तो यहाँ पर जाइए, आप अच्छे से अपनी क्लास लीजिएगा। और देखिए सम्पूर्ण हिंदी पढ़ना तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, इस पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सम्पूर्ण हिंदी पढ़ाई जाएगी। तो चलिए थैंक यू. अगर देखिए वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि इसी प्रकार के हम वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। थैंक यू, धन्यवाद।